नमस्कार साथियों, राहूल जी का स्वागत है, हमारे साथ राजस्तान के मुख्यमंत्री अशोग गेलोड जी, चात्यसगर के मुख्यमंत्री गूपेश बगेल जी, हलो, डॉक्टर अभिशेक सिंग्वी और हमारे संगटन के महामंत्री केसी विने गुपाल जी वुजूद है, मैं राहूल जी से गुजारिश करूँगा, वो पहले आपको संबोधित करेंगे, बाग में आपका सवाल जवाब लेंगे, राहूल जी. नमस्कार, मैंने आप सब से काफी बार बोला है, कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आकरमन हो रहा है, और इसका हम को हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं. सवाल मैंने एक ही पूछा था, फाउंडेशन पर जाता हूँ, अदानी जी की शेल कंपनीज हैं, अदानी जी की शेल कंपनीज हैं, उसमें बीस हजार करोड रुपिया, किसी ने इन्वेस्ट किया, अदानी जी का पैसा नहीं है, अदानी जी का इंफरस्ट्रॉक्चर बिजनिस है, पैसा किसी और का है, सवाल ये है, ये जो बीस हजार करोड रुपिय हैं, ये किस के हैं, ये सवाल मैंने पूछा, मैंने पार्लिमन्ट हाउस में प्रूफ देखे, जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला, अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बाने में, डीटेल में बुला, रिष्टा नया नहीं है, रिष्टा पुराना है, जब नरेंदर मोदी जी गुजरात के सीएम बने थे, तब से रिष्टा है, और उसके बहुत सारे पबलिक प्रूफ्स हैं, हवाई जहाज में मैंने फोटो दिखाई, नरेंदर मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे, अपने दोस्त, अपने मित्र के साथ, पार्लिमेंट में मैंने दिखाई, ये सवाल मैंने पूछा, फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया, मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी, पॉइंट बाइ पॉइंट, कि मैंने कहा कि एरपॉर्ट्स अधानी जी को रूल बदल के दिये गए हैं, ये लीजिए, रूल की कॉपी, जिसको बदला गया है, चिट्थी लिखी, कोई फरक नहीं पड़ा, फिर मेरे बारे में, मंत्रियों ने पार्लिमेंट में जूट बोला, बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी, मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये, मैंने कहा, स्पिकर से, मैंने जाके कहा, स्पिकर सर, पार्लिमेंट का नियम है, कि अगर किसी मेंबर पर कोई एक्वादेशन लगाता है, तो उस मेंबर को जवाब देने का हक होता है, मैंने एक चिट्थी लिखी उस चिट्थी का जवाब नहीं आया दूसरी चिट्थी लिखी उस चिट्थी का जवाब नहीं आया फिर मैं स्पिकर के चेंबर में गया मैंने स्पिकर सर से कहा स्पिकर सर ये कानून है ये रूल है इन्होंने जूटा अरोप लगाया है मुझे आप बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं स्पीकर सर मुस्कुराते हैं कहते हैं मैं नहीं कर सकता और फिर उसके बाद आपने सब ने देखा क्या हुआ सवाल पूछना मैं बंद नहीं करूँगा नरेंदर मोदी जी का अधानी के साथ क्या रिष्टा है और बीस हजार करोर रुपए किस के है मैं पूछता जाओंगा मुझे कोई डर नहीं लगता इन लोगों से और अगर ये सोचें कि मुझे डिस्क्वालिफाई करके धमका के जेल में डालके मुझे बंद कर सकते नहीं मेरी वो हिस्ट्री नहीं है मैं हिंदुस्तान के लोग तंत्र के लिए लड़ रहा हूँ और मैं हिंदुस्तान के लोग तंत्र के लिए लड़ता रहूंगा किसी चीज से नहीं ड़ता हूँ ये सचा ये अब आफ सवाल पूचिये एक एक करके एक एक करके I'll say it in English also I'll say it in English also the question begins few weeks back in Parliament where I asked the Prime Minister a very specific set of questions question number one 20,000 crore rupees or 3 billion dollars are in shell companies owned by Mr. Adani Mr. Adani could not have generated this money he's an infrastructure business where did this money come from whose money is it that was the first question whose shell companies are there these companies are working in the defense field why does nobody know whose money this there is a Chinese national involved in this why is nobody asking the question who is this Chinese national that was the first question second question was set of questions with proof what is the Prime Minister's relationship with Mr. Adani I showed the picture of Mr. of the Prime Minister and Mr. Adani's plane relaxing I gave documentation about the defense industry about the airports about statements made in Sri Lanka about statements made in Bangladesh pictures of Mr. Narendra Modi sitting with the state bank chairman in Australia and I put this proof on the table immediately after that the BJP started its work my speech was expunged I wrote a letter to the speaker with a detailed explanation on the defense industry on the airports with press clippings supporting documents legal documents and said this is the supporting foundation of my speech I have not made this speech I have not invented this this is detailed research here it is nothing happened nothing was revoked my speech today is not part of the record of parliament the same by the way was done with Mr. Karge after that BJP ministers lied about me in parliament they made the statement to distract from the Adani issue the whole game disqualification and all these statements are to distract from the central question whose money is it 20,000 crores whose is it that's the main question the whole thing is to distract so they said that I have asked foreign forces to help India most ridiculous statement I have never made such a statement you can look at all the conversations I had in the United Kingdom not one such statement was made in fact I said this is India's problem India has to resolve this problem right a minister lies on the floor of the house I wrote to the speaker and I said speaker sir it is my right as a member of parliament when somebody makes an accusation to state my position please let me state my position the first letter is not answered I then write a second letter with more details saying the names and what was said still no answer I then go to the speaker's chamber and I say speaker sir what is going on we live in a democracy you are the defender of that democracy why are you not letting me make my statement the speaker smiles and says I cannot do that come and have a cup of tea with me right so this is the whole drama that is being orchestrated to defend the prime minister from the simple question whose 20,000 crore rupees whose 3 billion dollars went to Mr. Dhani shell companies by the way sorry I just need to finish that I left out a part look I am here defending the democratic voice of the Indian people I will continue to do that I am not scared of these threats of these disqualifications of these allegations of these prison sentences I don't care I am not scared of them okay these people don't understand me yet I am not scared of them they are used to everybody being scared of them I am not scared of them right and I will continue to ask the question what is the prime minister's relationship with Mr. Adani it is an old relationship it is a relationship that began when he was chief minister of Gujarat Mr. Adani constructed the idea of resurgent Gujarat organized all that this is a partnership it's a close partnership keep asking that question Rahul 4 months पीच में जाने का अजी आन्वर सर भारती जन्ता पार्टी ने आप पर OBC समुदाय के अपमान का आरूप लगाया है इस पर आप क्या जवाब देना चाहेंगे भारती जन्ता पार्टी में पिछले भारती जोड़ो यातरा में आप मेरी कोई भी स्पीच देख लीजे मैं वह OBC का मामला नहीं है ये नरेंदर मोदी जी और अदानी जी के रिष्टे का मामला है बीस हजार करोर रुपए जो अदानी जी को पगानी कहां से मिले उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूँ और उसका जवाब चाहिए बीजे पी ध्यान को भड़काने की कोशिश करती है कभी OBC की बात करेगी कभी विदेश की बात करेगी कभी कुछ और बात करेगी कभी डिस्पॉलिफिकेशन की बात करेगी मगर सवाल यही है बीस हजार करोर रुपए त्री बिलियन डॉलर किसका था और वो अधानी का पैसा नहीं हो सकता जैओं लेकिण आपने कहा आप दर्के नहीं है लेकिन स्टेट के टार्ट पे है और स्टेट आपके खिलाब है पूरी स्टेट पूरी मसीनरी आपके खिलाफ है ऐसे में आपके सामने चैलेंज बहुत बड़ा है तो रास्ता क्या है? ćुझ लेगे वेगे स्टेटि हो यह हूऐ कुछ भी हो मैं सचाई को देखता हूँ मुझे और किजी चीज में इंट्रेस्सनी है मैं सचाई बोलता हूँ राजनेटि में यह फैशनल बह्त नहीं ए मगर यह बात मेरी खून में है, मैं और कोई रास्ता निकानी नी सकता हूँ, तो मेरा काम यह है, यह मेरी तपस्या है, जिवन की तपस्या है, उसको मैं करता जाओंगा, चाहे मुझे डिस्क्वालिफाइ करें, मारे पीटे, जेल में डालें, मुझे कोई फर्ग नी पड़ता, मुझे अपनी तपस्या करनी है इस देश ने इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है शान्त हो जाईए इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है प्यार दिया है इज़त दिया है इसलिए मैं ये करता हूँ सुप्रिया सर राउल सर BJP के जो leaders आप पर attack कर रहे हैं उस पर आप क्या कहेंगे और इसके लावा वाइनार्ड वहाँ पर जब से ख़वर गई है वहाँ पर लोग बहुत disbelief में है protest भी erupt हो रहा है आप अपनी constituency के लोगों को क्या कहना चाहिए देखिए मैंने constituency में भी बोला कि वाइनार के लोगों के साथ मेरा परिवारिक रिष्टा है family प्यार का रिष्टा है तो मैंने सोचा कि मैं वाइनार के लोगों के लिए अपनी एक चित्ती लिखून के लिए कि मेरे दिल में उनके लिए क्या है तो वो तो मैं रिजॉल्व कर दूँगा उनका देखिए बीजेपी के नेताओं का काम यह है देखिए वो सब नरेंद्र मोधीजी से डरते हैं कानण आप जानते हो नरेंद्र मोधीजी ने कहा कि देखिए ध्यान अटाना है वो सब जानते हैं दानी जी और नरेंदर मोधी जी कर रिष्टा सारे के सारे जानते हैं क्या रिष्टा है सब जानते हैं मगर डरते हैं तो अगर नरेंदर मोधी जी रहो इंसे कहा कि भाईया ध्यान उधर करो ध्यान उधर करेंगे मगर सवाल यही है 20,000 करोड रुपए किसका है जैने अंदर जैने अंदर राहुल जी राहुल जी पूरी कॉंग्रेस पार्टी सर पूरी कॉंग्रेस पार्टी है कह रही है कि आप चाहे वो गुजरात की कोट ने आपको सजा सुना ही या आपका निलंबन हुआ ये सब कुछ केंद्र सरकार प्रधान मंतरी के इशारे पर हो रहा है लेकिन बीजेपी कह रही है कि कानून ने अपना काम किया है तो ये दलील है कि कानून ने आपको सजा दी है और उसी की वज़े से आपका निलंबन भी हुआ है देखिए, लीजल मैटर है मैं हिंदुस्तान के लीजलən सिस्टम को रिस्पेक्क करता हूँ मैं लीजल मैटर पर इस प्रेस कॉनफरेंस पर बात नहीं करना जाता हूँ हाँ संजीव अगर आपके लीजल सवाल होंगे no look please please understand why I have been disqualified I've been disqualified because the Prime Minister is scared of my next speech he is scared of the next speech that is going to come on Adhani right I've seen it in his eyes so he's terrified of the next speech that is going to come and they don't want that speech to be in Parliament that's the issue that is why first the distraction now the disqualification please don't be confused about this matter there is a there is a deep relationship between narendra modiji and mr adani there is there is a question 20 000 crore rupees have suddenly arrived in mr adani shell companies where has this money come from whose money is it it is some of these companies are defense companies why is the defense ministry not asking this question why is the defense ministry not asking the question but please explain to us who whose money is this that is being spent on our drone development that is being spent on our missile development that is being spent on our ordinance production why is the defense ministry not asking this question manjari manjari please a minute a minute manjari abita congress se duri bana ke chalde de wo bhi apke samarthan may ae to aapko kialata aapbosome aaga ndra sari vipaksh ko aek jut ho jana chahiye may un sabka sabwe pakshi daloka dhani waad karta hoon ki unhoney is baat may amari support ki auram some milk a kama karinge रंजीता जस बयान को लेकर आपको यह सजा सुनाई गई है क्या आपको लगता है आपको अफसोस है उस बयान को लेकर खिया कहेंगे उस बयान पर अब देखिए अभी ये लीगल डिसकशन है उस पर मैं टिपनी नहीं करना चाहता हूं क्योंकि ये कॉर्ट में मामला है मगर मैं मैं जो भी जवाल उठाता हूं वो सोच समझ के उठाता हूं राहुल जी अभी कुछी दिन पहले लक्षद्वीब के सांसर मुहम्मद फैजल के सदस्ता गई थी और बार में हाई कोट नहीं स्टे कर दिया था अभी उनकी मेंबर सिव री इंस्टेट नहीं हुई है तो आपको उमीद है कि लोग सबाई स्पीकर भी आपकी सदस्यता को बाहल कर देंगे मुझे उमीद में कोई इंट्रेस्ट नहीं है चाहे मुझे सदस्यता मिले ना मिले मैं अपना काम करूँगा अगर ये मुझे पर्मनल्टी डिस्क्वालिफाइ कर दें तो भी मैं अपना काम करूँगा अगर मुझे रिइंस्टेट कर दें तो भी मैं अपना काम करूँगा मुझे कोई पढ़ नहीं पढ़ता मैं पार्लिमंट के हंदर हूँ या बाहर हूँ कहा हूँ मैंने आप से कहा मुझे अपनी तपस्या करनी है मैं उसको करके दिखाऊंगा आपके लिए अपने लिए रवीट एक मिनिट रवन एक मिनिट रवन इस नूट अप टो मी इट अप टो प्रेजिदेंट कौन जाएंगे रहूल जी रहूल जी रहूल जी मेरा स्वाथ के हां बैठे हैं दोनों मुख्यमंत्रियों का भी अडानी जी से रिष्ता है उनके साथ लेंदेन का मामला है यह भी का बात करने कोशिच मत कीजिए यह बीस हजार क्रोर रुपय अधानी जी शेल करेंड कमपनी से कहां से आये आप inquiry कीजिए अगर बात निकली कि हमारे चीफ मिनिस्टर का पैसा है तो इनको जेल में डाल दीजिए अगर बात निकली तो किजी और का पैसा है तो उसको जेल में डालिए आ सिदर्थ सर, राहूल सर एक मिनिट मैडम, मैडम आप लोग तंत्रों को समझे यह जो पैनिक रियाक्शन इनोंने किया है नरेंदर मोधी जी ने इस सबसे जादा सबसे जादा फाइदा मिलेगा विपक्षो यह इनोंने हमें हतियार पकड़ा दिया है यह आप बात समझे यह यह मोधी जी पैनिक में आ गए कि बात निकल जाएगी ये 20,000 क्रोड रुपे किसके हैं डर गए गबर आ गए इन्होंने पूरा सीक्वन शुरू कर दिया ये विपक्ष को सबसे बड़ा इन्होंने हत्यार दिया है क्योंकि जनता के माइंड में अब एक सवाल आ गया है कि जनता जानती है कि अधानी जी भरष्ट व्यक्ति है अब जनता के सवाल जनता के माइंड में ये सवाल उठा है कि इस भरष्ट व्यक्ति को हिंदूस्तान का प्रधान मंत्री क्यों बचा रहा है यह मतलब अब सब कुछ BJP के लोग नरेंद्र मोधी जी सब कुछ इस वियक्ति को बचाने के लिए क्यूं कर रहे हैं दूसरा सवाल BJP के लोगों ने कहा कि अदानी पर आक्रमन देश पर आक्रमन है मतलब इनकी माइंड में देश अदानी है और अदानी देश है बात समझ ये राउल जी मेरा सवाल आप से ये है कि जब आप ये फैसला सामने आया आपको maximum punishment जो है इसमें जो सकती है वो आपके लिए मुकररर की गई इस बीच कई लोगों ने ये भी कहा आपके party के भी एक सांसर ने कहा कि कम से कम जज को ये देखना चाहिए था कि सामने जो शक्स है वो एक गांधी परिवार से आता है इस पर आप क्या कहेंगों आपको लगता है maximum punishment जो है आपके दस साल होते हो भी मिल जाता मुझे क्या पढ़ रहा है या रजीप हो dos my my I have only one step and that step is to fight for the truth in this country and to defend the democratic nature of this country that is under please let me finish Rajdeep unless you want to answer it for me you do that also sometimes so my job as I see it is to defend the democratic nature of this country and I will do whatever I have to do whatever I have to do to defend the democratic nature of this country what does that mean that means defending the institutions of this country that means defending the voice of the poor people of this country that means telling the people of this country the truth about people like Mr. Adani who are basically exploiting the relationship they have with the Prime Minister yeah Pallavi Pallavi please one second let's go look I am see these are legal matters it makes me no difference I told them it makes me no difference if I am disqualified not qualified whatever it makes me no difference disqualify me disqualify me for life put me inside jail I will keep going I will not stop Mr. Gandhi two things here one are you worried or apprehensive about the political relevance of say the opposition do I look worried to you do I look worried to you I am excited I am happy that these people have given me the best gift they could give me and second Mr. Gandhi is that BJP's reaction since yesterday is that if you hadn't torn the ordinance then then perhaps you wouldn't be facing the law today your response to that my response to that is that when somebody is guilty of something they want to distract everybody's attention right if you catch a thief the first thing he says is I didn't do it the second thing he says look there look there look there look there right that's what the BJP is doing we have caught 20,000 crore rupees entering Mr. Adani's companies nobody knows whose money that is that money cannot be Mr. Adani's money he does not generate this type of money so that money has come from someone all this OBC disqualification anti-national all this is to distract from the panic that the Prime Minister is feeling that his relationship with Mr. Adani is going to be exposed let me tell you that relationship is going to be exposed nobody is going to stop that it is going to happen because the opposition is going to press this thing until we find the answer come on Ravie Sysodia Jee go Ravie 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 Jee Jee Judgement कि आपको ऑडर दिया है किया है देखो बुसकुर आ रहे है गूम गाया है में आपको उधारन देता हू आप थोड़ा घूम गहाया है एक निकाल नुगल भोलो कि बिखुछा एसे बोलो पहले राहल जी तो फ्रीस पीस इस वक्डिश एव वन टो वर शो पो ठीज पी तो बрий निकल गई रहुल जी बीजेपी के लोग बार-बार यह बात कहते हैं कि आपने जब विदेश में जाकर भाशन दिया तुनों ने का माफी मांग लेते अभी एक हाए कि कोर्ट में आप से का गशामि भी मांग लेते तो जब ये कहते हैं also ghani लेटे तो राहूल गcell tarde मेरा नाम वम गांडी है यिश Neeर गंदी कि जिभा पी नहीं मंगता और मैंने कहा बाइन मोजे मुझे भूलने दीजे न announce एक बार को बूलने दीजिये दो बाए चिछ्टे लिखी तीसरी ब़ाद मैं पर्सेलिख जा गए कहता हूँ स्पीकर प्लीस आप डेमोकरसी के देमोकरसी के लोगतंतर के आ प्रोटेक्टर है मुझे बोलने दीजीए मुझे उसको रागे कहते है भůया मैं तो नहीं कर सकता हूआ आप नहीं कर सकते तो कौन कर सकता है? शायद मुझे जा के मोदी जी से पूछना पड़े वो तो करने नहीं रहेंगे. तो मेरा जो पॉइंट है, इस देश में लोकतंत्र खतम हो गया है. इस देश के लोक, जो इनके दिल में है, हमारे दिल में है, बोलने ही सकते हैं. वो foundation है मैं नरेंदर मोदी जी पर सवाल नहीं पूछ रहा हूँ मैं अदानी जी पर सवाल पूछ रहा हूँ BJP अदानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रही है आप नरेंदर मोदी जी को प्रोटेक्ट कीजिए मैं अदानी जी पर पूछ रहा हूँ है आप अधानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हो आप इसलिए अधानी जी को प्रोटेक्ट और रहे हो क्योंकि आप ही अधानी हो थैंक यू